हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है मेरे किचन में। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।
आज मैं शेयर कर रही हूँ छोले की रेसिपी, जिसे आप अपने घर में बहुत ही आसानी से बना सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने छोले को बहुत ही सिंपल तरीके से बनाया है, तो चलिए फिर बनाते हैं। ये देखिए, यहाँ पे हमने एक कटोरी छोले ले लिया है, जिसे रात भर के लिए भिगो लिया था। तो सबसे पहले हम छोले को कुकर में डालेंगे। तो सारा पानी निकाल के छोले को कुकर में डालें। अब हम इसमें डेढ़ गिलास पानी डालेंगे। अब हम इसमें एक चम्मच नमक डालेंगे ताकि छोले फीका फीका ना लगे, और इसे चार से पाँच सीटी आने तक गैस पे चढ़ा देंगे। जब तक सीटी आती है तब तक हम ये दो प्याज है जिसे कट कर लिया है, पाँच से छः लहसुन, एक इंच अदरक का टुकड़ा, तो हम सबका पेस्ट तैयार करेंगे। साथ में दो टमाटर, इसका भी हम अलग से पेस्ट तैयार करेंगे। इधर हमने कढ़ाई चढ़ा दी है, तो कढ़ाई में हम दो से तीन चम्मच तेल डालेंगे। जब तेल गर्म हो जाए तो इसमें दो साबुत लाल मिर्च, एक तेजपत्ता, एक बड़ी इलायची, एक दालचीनी का टुकड़ा और साथ में एक चम्मच जीरा, और इसे हम 10 से 12 सेकंड के लिए फ्राई करेंगे। तो 10 से 12 सेकंड हो गया है, तो अब हम इसमें प्याज डालेंगे। तो गैस को स्लो करके प्याज डालें और इसे अच्छे से मिक्स करें। अब हम गैस को मीडियम कर देंगे और इसे तीन से चार मिनट तक फ्राई करेंगे। तो प्याज को चलाते हुए तीन से चार मिनट तक मीडियम आंच पर फ्राई कर लें। ये देखिए प्याज फ्राई हो गया है, तो अब हम इसमें टमाटर डालेंगे जो हमने पेस्ट बना के रखा था। साथ में हम एक चम्मच नमक डालेंगे, तो एक से डेढ़ चम्मच नमक डालिए या स्वाद के अनुसार नमक डालिए। नमक मैंने पहले भी डाला है तो उस हिसाब से नमक डालेंगे। और फिर से इसे चला के ढक्कन ढक के हम दो से तीन मिनट तक फ्राई करेंगे। इधर ये देखिए छोले हमारे उबल गए हैं और ये अच्छा सा सॉफ्ट हो गया है, देख सकते हैं। तो तीन मिनट हो गया। अब हम ढक्कन को हटाएंगे और इसे चला लेंगे। तो टमाटर हमारा फ्राई हो गया। अब हम इसमें कुछ मसाला डालते हैं। तो एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर, एक छोटा चम्मच जीरा पाउडर, आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और इसे हम मिक्स करेंगे। तो इसे अच्छे से मिक्स करने के बाद हम ढक के इसे स्लो आंच पे दो मिनट तक फ्राई करेंगे ताकि मसाला अच्छे से पक जाए। तो बस दो मिनट हो गया है। देख सकते हैं मसाला, टमाटर और प्याज अच्छे से पक गया। तो अब हम इसमें छोले डालेंगे जो हमने उबाल के रखा था और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। तो इसे अच्छे से मिक्स करने के बाद हम ढक के फिर से दो से तीन मिनट तक इसे रख देंगे ताकि मसाला अच्छे से छोले में मिक्स हो जाए। तो इसे पाँच से छः मिनट तक अच्छे से ढक के बीच बीच में चलाते हुए इसे फ्राई कर ले। तो इसे हमने पाँच से छः मिनट तक फ्राई कर लिया है। अब हम इसमें ग्रेवी डालेंगे। तो ये छोले वाला पानी है, इसे हमने फेंका नहीं था, वो डालेंगे। साथ में आधा चम्मच पानी, आधा गिलास पानी और डालेंगे, या अपने हिसाब से आप ग्रेवी को रख सकते हैं जैसा आपको पसंद हो। और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। अब हम इसमें गरम मसाला डालेंगे। तो एक चम्मच हमने गरम मसाला डाला और इसे हम ढक के तीन से चार मिनट तक मीडियम आंच पर रख देंगे। देख सकते हैं छोले बन के तैयार है। ये ठंडा होने के बाद और भी ज़्यादा गाढ़ा हो जाएगा। अब हम ऊपर से कटी हुई धनिया पत्ती डालेंगे और गैस को बंद कर देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो बस छोले की सब्जी बनके तैयार है। देखा आपने छोले की सब्जी बनाना कितना आसान है। आप इसे चावल के साथ, रोटी के साथ या फिर पूड़ी के साथ सर्व कर सकते हैं। अगर आपको ये रेसिपी मेरी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अगली रेसिपी के साथ, तब तक बाय बाय।